अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैंने कुछ स्पेशली आपको लेकर के आए हैं pudina tea, यानी हम पुदीने से चाय बनाएंगे और बहुत ही स्पेशली और बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बना लेते हैं। इसकी टिप्स एंड ट्रिक्स आप जान लीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आप चाय के लवर हैं तो ये रेसिपी आप ज़रूर देखिएगा, बहुत पसंद आएगी आपकी।
देखिए इस तरीके से। और धनिया के पत्तों को और पुदीने के पत्ते के जब मार्केट से लाएँ तो इसे वॉश करके एक कॉटन के कपड़ा से इसे अच्छे से पोंछ लें। उसके बाद एक एयर टाइट कंटेनर में भर करके आप इसे 10-15 दिन आप इस इस तरह से एकदम फ्रेश पुदीना इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए हमारी ये कम से कम आठ दिन की हो गई है और देखिए बिल्कुल फ्रेश है, आप देख सकते हैं सामने से ही बहुत ही अच्छे से ताज़ी पत्ती लग रही है। पर ये इसमें अगर कोई भी एक पत्ता ख़राब हो जाए तो उसे आप निकाल करके फेंक दें। इसकी वजह, एक पत्ते की वजह से आपको सारी पुदीना ख़राब हो सकती है। मैंने इसी तरीके से धनिया को भी अच्छे से रखी हूँ। धनिया की हमारी सात आठ दिन हो गई है, ये भी बिल्कुल फ्रेश है। तो आप ये भी टिप्स फॉलो कर सकते हैं। अब इस तरह से एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए, इसमें बंद करके रख दीजिए फ्रीज़ में, फ्रीज़र में नहीं फ्रीज़ में। कुछ और टिप्स बता देते हैं जिससे आप वो भी फॉलो कर सकते हैं। धनिए की, पुदीने की पत्ती होती है ना, उसको आप छोटी छोटी पत्ती निकाल लीजिए, बाकी जो उसका डंठल बच जाती है उसे मिट्टी में इस तरह से लगा दें। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहली बात तो ये है आपको पुदीना भी फ्रेश रहेगी, साथ साथ इसमें आप पानी डालते रहिए सुबह सुबह मॉर्निंग में, तो इसमें बहुत सारे इसमें पुदीने के पत्ते आ जाएंगे। तो आप इसके पत्ते भी आप हमेशा इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए हमारी नए नए ताज़े ताज़े पत्ते आ रही है। बहुत ही इजी है। आप घर में थोड़ी सी छोटी मोटी अगर कोई चीज़ है तो आप उसमें लगा के रख लीजिए। देखिए इसी तरह से मैंने एक और में लगा के रखी हूँ प्लांट, इसमें हमारी बहुत सारे पत्तियाँ थी जिसे मैंने यूज कर ली हूँ और बाकी छोटी छोटी पत्तियाँ हैं इसमें। इससे ये पत्ती हम यूज कर लेंगे तो इसमें फिर से पत्तियाँ आने लगेगी। तो ये छोटी पत्ती है, फिर से ये बड़ी हो जाएगी। इसी तरह से आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए चाय कैसे बनाएंगे वो देख देख लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन चढ़ाई हूँ और बहुत ही इजी है। मैंने एक कप पानी इसमें डाली हूँ और साथ में हम एक चम्मच चीनी लेंगे। चीनी आप कम ही इस्तेमाल करें, चीनी ज़्यादा ना करें क्योंकि आपके शुगर लेवल में रहेंगे। और चीनी से क्या होता है, मीठा से आपका फैट जो होती है ना, फैट बहुत ज़्यादा बढ़ती है, आपका मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ती है। तो आप मीठा थोड़ा कम इस्तेमाल करें। और इससे क्या है, ये चाय से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे मिलेगी। सबसे पहली बात तो आपको चाय पीने से क्या होती है, हल्की सी जलन होने लगती है, पेट में गुड़गुड़ाहट सी होने लगती है, सीने में जलन होने लगती है, ढेकार आने लगती है। अगर इस तरीके से आप पुदीने की चाय लेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, पूरी दिन आप तंदुरुस्त रहेंगे।
देखिए मैंने गर्मा गर्म पानी और चीनी को अच्छे से एक मिनट तक उबाली हूँ और देखिए मैंने इसमें ऐड कर दी। और ये देखिए हमारी कितनी आसानी और कितनी इजी से हमारी पुदीने की चाय बनकर रेडी हो गई। आप मॉर्निंग में जब भी चाय पीते हैं तो चाय की लत हर किसी को लगी रहती है, चाय की लवर हर कोई होता है। आप इस तरीके से चाय लीजिए, पुदीने की टेस्ट अमेजिंग बहुत ही अच्छी लगती है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जब ये जो पत्ते की पूरी अक्स निकल जाएंगे पानी में तो पानी के कलर थोड़ी ग्रीन हो जाएगी, देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है और बहुत ही टेस्टी लगती है पीने में। अगर आप एक बार बना के पिएंगे तो आप पुदीने के पत्ते की चाय हमेशा इस्तेमाल करेंगे। पूरे दिन आप स्वस्थ रहेंगे, काम करने का बहुत सारा मन करेगा, सोने का दिल नहीं करेगा, कुछ न कुछ कुछ न कुछ पूरे दिन आपके बदन में फुर्तियाँ रहेगी, आलस नहीं आएगी, सुस्ती नहीं छाएगी। और दूसरी बात तो ये है आपकी पेट बहुत ही ठंडे रहेंगे, एसिडिटी का कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कोई भी शिकायत नहीं होगी।
और इससे आपको मोटापा भी बहुत ही जल्दी कम हो जाएगी। अब पेट में एसिडिटी नहीं बनेगी तो कोई भी बीमारी भी नहीं आएगी। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।